दोस्तों, इंडिया की एक टाइम की बेस्ट सेलिंग एमपीवी एक बार दोबारा से इंडिया में लॉन्च होने वाली है, जहां पे दोस्तों आपको महिंद्रा मराजो के पुअर सेल्स के कारण ये गाड़ी डिसकंटिन्यू होने वाली है और न्यू महिंद्रा जाइलो एक बार दोबारा से लॉन्च होने वाली है, जिस पे आपके अपने चैनल ऑटोमोटिव इंडिया द्वारा एक रेंडर बनाया गया है, जो कि इसके डिज़ाइन को कुछ हद तक दिखलाता है। यहाँ पे फ्रंट में आपको दोस्तों नया ग्रिल देखने को मिलेगा, जो कि ब्लॉक डिज़ाइन के साथ आता है। साथ में यहाँ पर डीआरएल और प्रोजेक्टर हेडलैम्प एलईडी के साथ देखने को मिलेंगे, जो कि इसके विजिबिलिटी को काफ़ी बढ़ा देते हैं। नीचे की तरफ आपको इंडिकेटर और फॉग लाइट आपको देखने को मिलेगी और नीचे में जो बम्पर है वो काफ़ी स्टड देखने को लग रहा है और इसके डायमेंशंस काफ़ी बढ़ गए हैं, जिसके चलते ये गाड़ी फ्रंट से काफ़ी चौड़ी लग रही है। अगर बैक लुक की बात करें तो बैक लुक भी काफ़ी बेहतरीन है, यहाँ पे एलईडी टेल लाइट, नया बम्पर, जाइलो की बड़ी सी बैजिंग देखने को मिलती है, नया Mahindra logo, rear wiper defogger camera, reverse parking sensor और नीचे में रिफ्लेक्टर देखने को मिलते हैं, जो कि इसके बैक डिज़ाइन को काफ़ी क्लासिक बनाते हैं, जो कि काफ़ी बेहतरीन लग रही है। अगर बात करें इसके डायमेंशंस की तो लेंथ आपको four six double zero, width one eight nine zero और हाइट आपको एटीन हंड्रेड के आसपास देखने को मिलेगी, जो कि आपको काफ़ी बड़ी डायमेंशन के साथ रोड प्रेजेंस के साथ आएगी। इंटीरियर इसका काफ़ी शानदार है, जहां पे आपको बिल्कुल नया टेन इंच का floating touch screen infotainment system देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको क्रूज कंट्रोल देखने को मिलते हैं, साथ में six speed automatic gear box देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी प्लस पॉइंट है। यहाँ पे आपको नया एमआईडी डिस्प्ले और बेस वेरिएंट से सिक्स एयरबैग्स और टॉप वेरिएंट में एट एयरबैग्स देखने को मिलते हैं, जो कि सेफ्टी महिंद्रा हमेशा से जानी जाती है, जो कि ये गाड़ी फाइव स्टार भी स्कोर करने वाली है। अगर बात करें कुछ और फीचर्स के तो यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल देखने को मिलता है डुअल जोन के साथ। साथ में यहाँ पे आपको स्पेस काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है और रिक्लाइन सीट्स देखने को मिलते हैं, जो कि आपके सिक्स सीटर और सेवन सीटर दोनों वेरिएंट में आने वाले हैं, जो कि काफ़ी प्लस पॉइंट है। यहाँ पे रियर एसी वेंट और आपको चार्जिंग सॉकेट पीछे के रो में भी देखने को मिलती है। हेडरेस्ट और आर्मरेस्ट सभी एडजस्टेबल देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आपको dual pano sunroof small size की देखने को मिलती है, जो कि काफ़ी बेहतरीन है और आपका किया कार्निवल से थोड़ा डिज़ाइन मैच करता है। सेफ्टी में आपको यहाँ पे 75% स्टील का इस्तेमाल किया जाएगा, जो कि काफ़ी इसको स्ट्रॉन्ग बना देता है। उसका वेट भी काफ़ी ज़्यादा होगा। इंजन आपको सेम XUV वाला देखने को मिलेगा, जो कि 2.2 डीजल और 2 लीटर पेट्रोल है, जो 182 bhp की पावर और 450 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है। अगर बात करें लॉन्च डेट की तो 2022 या 2023 में ये गाड़ी लॉन्च हो सकती है। And this render is made by us, so take it as a pinch of salt. Video देखने के लिए थैंक यू.